नमस्कार, Apka Akhbar के YouTube channel पर आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। आज रविवार है तो रविवार विशेष का दिन है। तो आज बात करेंगे तीन राज्यों की और बीजेपी के तीन सहयोगियों की। राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, ये जो बना था 1998 में, मान लीजिए कि nitishkumar के जाने के साथ ही, जेडीयू के अलग होने के साथ ही ख़त्म हो गया। भारतीय जनता पार्टी के तीन राज्यों में स्थिति आप देख लीजिए, तीन राज्य, तीन सबसे पुराने अलाई, सबसे पुराने साथी, तीनों अलग हो चुके हैं। महाराष्ट्र में शिवसेना, बिहार में जनता दल यूनाइटेड और पंजाब में अकाली दल। ये तीन थे। जनता दल यूनाइटेड पहले समता पार्टी था, वो 96 में आया था पहली बार साथ में, और अकाली दल और शिवसेना पहले से थे। तो एनडीए उसके बाद ही उसका एक्सपेंशन हुआ इन तीन के आने के बाद। तो एनडीए जो अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी ने बनाया था, वो आप मान लीजिए कि उसकी औपचारिक घोषणा भले ना हो, लेकिन वो ख़त्म हो चुका है। छोटी मोटी पार्टियां बच गई हैं, उनका कोई उस तरह से अलायंस के रूप में कोई मतलब नहीं है। अब ये अलायंस बना क्यों था? ये अलायंस बना था जब 1996 में बीजेपी को समर्थन नहीं मिला संसद में। एक सौ इकसठ बासठ सीटें लोकसभा की लेकर तेरह दिन के लिए प्रधानमंत्री बने अटल बिहारी वाजपेयी, कोई पार्टी समर्थन देने के लिए नहीं आई इन तीन पार्टियों के अलावा। तब लाल कृष्ण आडवाणी ने मुलाकात की उस समय जो सरसंघ चालक थे रज्जू भैया, दोनों के बीच में बातचीत हुई। उसके बाद अलग फोरम पर बातचीत हुई संघ और बीजेपी के नेताओं की, और उसके बाद लाल कृष्ण आडवाणी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात कही कि विचारधारा के आधार पर चलने वाली पार्टियों के विकास की एक सीमा होती है। बीजेपी उस सीमा पर पहुंच चुकी है। बीजेपी का अब जो है विकास, मतलब विकास से मतलब है संसदीय और विधायी रूप में जो है, यानी लोकसभा और विधानसभा में उसका विकास, उसका, उसकी वृद्धि जो है अब इससे ज़्यादा नहीं हो सकती। इससे ज़्यादा के लिए हमें कुछ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। तो कॉम्प्रोमाइज़ क्या हुआ? बीजेपी के तीन कोर इश्यूज जो हैं उनको बैक बर्नर पर रख दिया गया। राम जन्मभूमि, जम्मू कश्मीर में अनुच्छेद 370 और कॉमन सिविल कोड, इनको हटाकर एक, एक एजेंडा बना, नेशनल एजेंडा फॉर गवर्नेंस, जिसके आधार पर बाकी पार्टियां आकर जुड़ी कि बीजेपी ने अपने कोर इशू छोड़ दिए हैं तो इसलिए हमको जुड़ने में कोई दिक्कत नहीं है। हालांकि उस एजेंडा का या इस सिद्धांत का जो लोग जुड़े उससे कोई मतलब नहीं था। सब इसलिए आए कि दिखा कि सत्ता आ रही है या आ सकती है यहाँ।
कांग्रेस कमज़ोर हो रही थी, उनको लग रहा था कि बीजेपी बढ़ रही है तो वो सत्ता में आ सकती है, इस उम्मीद में आए थे। और दूसरी, जो भी बीजेपी से अलायंस किया है, जो अपने को सेकुलर कहती हैं पार्टियाँ, उन्होंने उसी समय बीजेपी से अलायंस किया है जब उनको ये पूरी तरह से विश्वास हो गया कि बीजेपी के साथ आने के बाद उनको जो मुस्लिम वोटों का नुकसान होगा। ये जो पार्टियाँ आई, ये मुस्लिम वोटों की बड़ी शेयर होल्डर नहीं थी, इनको छोटे मात्रा में, कुछ मात्रा में मुस्लिम वोट मिलते थे। वो चाहे चंद्रबाबू नायडू हों, चाहे फिर nitishkumar हों, या अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग दल जो थे, उनका उन वो इसी आधार पर आए कि जब उसको ऑफसेट कर सकती है बीजेपी और उसमें कुछ बढ़ोतरी कर सकती है, यानी अगर हमको 4-5% मुस्लिम वोट मिलते हैं तो बीजेपी हमको एडिशनल 6% वोट अगर दिला सकती है तो आने में कोई एतराज़ नहीं है। तो ये पूरी तरह से रिलेशनशिप ट्रांजैक्शनल थी कि हम आपको ये दे रहे हैं, आप हमको ये दे रहे हैं, पर उसमें कहीं कोई इमोशन नहीं था अकाली दल और शिवसेना के अलावा। इन दो अलायंसेज में इमोशन भी जुड़े हुए थे, एक तरफ हिंदुत्व का और दूसरी तरफ जो है सिखों को लेकर जो भारतीय जनता पार्टी के नेत-, शीर्ष नेतृत्व में, संघ में जो एक, एक सॉफ्ट कॉर्नर है उसकी वजह से। और ये भी सोच थी, ये एक मजहब पर आधारित पार्टी है, इसको देश के मेन स्ट्रीम में रखना चाहिए, अलगाववाद की ओर न जाने पाए। अब वो सब कंसिडरेशन ख़त्म हो चुके हैं। अब शुद्ध रूप से ट्रांजैक्शनल, वो भी ट्रांजैक्शनल में भी वो आज की तारीख में, मतलब शेयर मार्केट की तरह रोज़ का भाव बदलता है, चढ़ता है, गिरता है, उस हिसाब से होता है। nitishkumar को देख लीजिए, वो फ्लोटिंग, अ, जो है चीफ मिनिस्टर हैं, कहीं भी जा सकते हैं, चार बार चौथी बार बदल चुके, पांचवी बार भी बदल सकते हैं, कोई आश्चर्य नहीं है। तो शुरुआत करते हैं। अब, अब तीन राज्यों की बात की, तीन पार्टियों की बात की, तो पहला राज्य महाराष्ट्र। 2014 में सत्ता संभालने के बाद नरेंद्र मोदी ने, अमित शाह ने यह तय किया कि बीजेपी का भौगोलिक और सामाजिक विस्तार करना है। आज हम जिस हालत में हैं उसी हालत में हम टिक नहीं पाएंगे। वही होगा कि एक बार सरकार बन गई, उसके बाद फिर बाहर हो गए। तो अगर इसको स्थायित्व देना है तो हमको भौगोलिक और सामाजिक रूप से विस्तार करना होगा। तो भौगोलिक रूप से विस्तार करने का नए राज्यों में जहां पार्टी का संगठन कमज़ोर था, संगठन मजबूत करना, उसको आगे बढ़ाना, लीडरशिप को उभारना, ये सब काम हुआ। और सामाजिक आधार पर अति पिछड़ों को जोड़ना, दलित समुदाय को जोड़ना, आदिवासियों को जोड़ना, ये ये सब एक साथ ये कार्यक्रम चला। उसमें जोड़ा गया जो सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम थी, वेलफेयर स्कीम्स, उनसे जो लाभार्थियों का एक वर्ग बना जो जाति से ऊपर उठकर जो है वो जुड़ने के लिए तैयार हुआ। तो इस तरह का एक अलायंस, एक कोएलिशन बनाया जिसने बीजेपी को का सामाजिक आधार भी बढ़ाया और भौगोलिक उसका व्याप भी बढ़ा। महाराष्ट्र उसका पहला उदाहरण है। महाराष्ट्र में 2014 में ही बीजेपी ने अलायंस तोड़ दिया शिवसेना से, विधानसभा का चुनाव अकेले लड़ी और अकेले लड़ने का फैसला हुआ कब? नॉमिनेशन की आखिरी तारीख से 24 घंटे पहले, क्योंकि शिवसेना इस बात को मानने को तैयार नहीं थी कि वो छोटी पार्टी हो जाए, कम सीटों पर लड़े और बीजेपी बड़ी पार्टी हो जाए, ज़्यादा सीटों पर लड़े। ये ये जो चला आ रहा था कि शिवसेना विधानसभा में जो है ज़्यादा सीटें लड़ेगी, बीजेपी कम, लोकसभा में बीजेपी ज़्यादा सीटों पर लड़ेगी और शिवसेना कम, उसको बीजेपी ने तोड़ दिया। और नतीजा ये हुआ कि लगभग 250 260 सीटों पर लड़कर बीजेपी को 122 सीटें मिली। बीजेपी महाराष्ट्र में नंबर एक की पार्टी हो गई चौथे नंबर से। और पिछले चार चुनाव, दो लोकसभा दो विधानसभा चुनाव, ये स्थापित हो गया कि बीजेपी महाराष्ट्र की नंबर एक की पार्टी है। सत्ता में क्या हुआ 2019 में कैसे हुआ उसको छोड़ दीजिए, लेकिन बीजेपी महाराष्ट्र की नंबर एक की पार्टी है, सबसे बड़ी पार्टी है, इस पर कोई विवाद नहीं है, इसमें शक की कोई गुंजाइश नहीं है और ये पोजीशन बीजेपी की खतरे में नहीं है। तो उसके बाद जो है शिवसेना इस बात को स्वीकार करने को तैयार नहीं हुई। uddhavthackeray को ये पचा ही नहीं कि हम छोटी पार्टी हो गए, छोटे भाई हो गए, बीजेपी बड़े भाई की भूमिका में आ गई। तो इसलिए टकराव शुरू हुआ और बीजेपी को पता था कि ये टकराव होना ही है। जब भी वो अपना विस्तार करेगी, भौगोलिक विस्तार करना चाहेगी, तब उसके सहयोगी दलों से टकराव होगा। और ये बीजेपी नहीं, कोई भी पार्टी जो अपना विस्तार करना चाहेगी उसका सहयोगी दल से इस तरह का टकराव होना तय है और वो हुआ। उसको वो उसमें समय लगता बहुत ज़्यादा, शायद उसको एक्सपेडाइट कर दिया, उसको तेज कर दिया uddhavthackeray के कदम ने जो उन्होंने 2019 में उठाया। जब अलायंस को बहुमत मिल गया उसके बाद अलायंस तोड़कर वो एनसीपी और कांग्रेस के साथ चले गए। बीजेपी को अवसर मिल गया अपनी पार्टी के विस्तार का और वो जो बैगेज था अलायंस का वो शिवसेना ने अपने आप उतार दिया। उसमें अलायंस में समस्या चल रही थी लेकिन अलायंस ख़त्म नहीं हुआ था, अलायंस बना हुआ था। लोकसभा चुनाव साथ लड़े 19 का, विधानसभा चुनाव साथ लड़े, लड़ झगड़ रहे थे, साथ भी थे, केंद्र में सरकार में साथ थे, राज्य में सरकार में साथ थे। तो बाहर जाकर जो है uddhavthackeray ने बीजेपी को उस बंधन से मुक्त कर दिया। उसके बाद बीजेपी ने तय किया कि अब उसको जो है निर्णायक कदम उठाना चाहिए।
और शिवसेना में असंतोष का फायदा उठाया, शिवसेना को तोड़वा दिया। आज एकनाथ शिंदे इस हालत में है कि वो पूरी शिवसेना पर कब्जा कर सकते हैं, असली शिवसेना बन सकते हैं। बीजेपी और एकनाथ शिंदे गुट का अलायंस हो गया है। uddhavthackeray उनकी पार्टी हाशिए पर चली गई। एक राज्य में किला फतेह, यानी जो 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 सोचा था वो जितने जितना समय लगना था उससे बहुत जल्दी हो गया। अब दूसरे राज्य पर आइए, बिहार, जनता दल यूनाइटेड। जनता दल यूनाइटेड का पहले जो स्वरूप था वो समता पार्टी का था और उसके कर्ता धर्ता जॉर्ज फर्नांडिस थे। nitishkumar के कारण नहीं ये, ये अलायंस हुआ था, जॉर्ज फर्नांडिस के कारण हुआ था। जॉर्ज फर्नांडिस के अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी से जो संबंध थे उसके कारण हुआ था और वो वो अलायंस बना और जॉर्ज साहब ने इसको आखिरी समय तक पूरी तरह से चलाने की कोशिश की, लेकिन वो हमेशा nitishkumar को लेकर सशंकित रहे। वो बीजेपी को बार-बार समझाते रहे और खुले विरोध करते रहे कि nitishkumar को मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार के रूप में पेश मत कीजिए, प्रोजेक्ट मत कीजिए। बीजेपी ने उनकी नहीं सुनी और बीजेपी ने एक बार नहीं दो-दो बार धोखा खाया। तो जॉर्ज फर्नांडिस जो उस समय देख रहे थे, बीजेपी के नेता नहीं देख पाए अभी तक। अब तक साथ चलने की बात कर रहे थे। वो ठीक बात है कि बिहार में जो बीजेपी की स्थिति है उसमें उसको एक अलायंस पार्टनर चाहिए ही अगर सत्ता में आना है। लेकिन सवाल ये है कि अगर ये छोटा लक्ष्य होगा, आप इस, इस मकसद से चलेंगे तो फिर पार्टी का विस्तार नहीं हो पाएगा, क्योंकि nitishkumar जब तक अलायंस में हैं वो आपको एक्सपेंशन नहीं करने देंगे। आप देखिए, उन्होंने समझौता करते करते यहाँ तक कर दिया था कि लोकसभा की 40 में से 25 सीटों पर वो लड़ने लगे। बीजेपी बड़ी पार्टी होकर, राष्ट्रीय पार्टी होकर 15 सीटों पर चुनाव लड़ती थी। 2009 में 20 सीटें जीती थी जनता दल यूनाइटेड लोकसभा की, और जब अलग लड़े 2014 में nitishkumar तो 2 सीटें मिली। तो बीजेपी के लिए बिहार में मुश्किल कई तरह की है। एक, यहाँ हिंदुत्व का एजेंडा नहीं चलता। राम जन्मभूमि आंदोलन के पीक के दौरान भी, जबकि यहीं पर यहाँ से रथ यात्रा जाते हुए लाल कृष्ण आडवाणी की उनकी समस्तीपुर में गिरफ्तारी यहीं से हुई थी, इसके बावजूद हिंदुत्व का मुद्दा नहीं चलता बिहार में, ये बीजेपी को पता चल गया था, ऐसा नहीं कि उनको मालूम नहीं था। दूसरी बात, यहाँ जाति को काटना बीजेपी के लिए बड़ा मुश्किल। जाति की जकड़न ऐसी है जिसमें एक ध्रुव पर खड़े हैं लालू प्रसाद यादव और उनकी आरजेडी, राष्ट्रीय जनता दल, जो मुस्लिम यादव का लगभग 30% वोट लेकर बैठी हुई है, जिसको हिलाना आसान नहीं है।
उसमें से कोई वोट न तो nitishkumar ले जा सकते हैं, न बीजेपी ले जा सकती है। बाकी 70% में ही लड़ाई जो है nitishkumar और बीजेपी की है। उस, उसमें भी जो है nitishkumar का हिस्सा बहुत छोटा सा 16-17% का है। बीजेपी अगर वो बाकी हिस्से पर काबिज हो सके, अगर उस वोट को अपने साथ जोड़ सके, तब बीजेपी के लिए कोई संभावना बनती है और उसके लिए ज़रूरत है ज़मीनी स्तर पर संगठन हो और नेतृत्व हो। बार-बार कहता हूँ, राजनीति पिछले 25-30 सालों में बदल गई है। जिस पार्टी के पास स्टेट लीडरशिप नहीं है, उस पार्टी के लिए स्टेट में बढ़ना बहुत कठिन है। अपवाद हो सकते हैं, नियम नहीं है ये। दूसरी बात, बीजेपी के लिए समस्या ये है कि nitishkumar के साथ के कारण जो अति पिछड़ा वर्ग में वो विस्तार अपना करना चाहती है वो नहीं हो पाता। जब भी अलायंस हो जाता है तो उसमें विस्तार की कोशिश करने का मतलब nitishkumar के वोट बैंक में सेंध लगाने की कोशिश, और वहाँ फिर झगड़ा शुरू। तो बीजेपी समझौता करती गई, nitishkumar की मांग बढ़ती गई, बीजेपी समझौता करती गई और हालत ये हो गई कि बीजेपी की स्थिति पहले से खराब होने लगी। ये बदलाव आया है 2020 के चुनाव के। 2015 में बीजेपी की स्थिति बड़ी खराब थी, 243 में से सिर्फ 53 सीटें मिली थी। लेकिन 2019 में इसी मजबूरी के चलते बीजेपी को आधा आधा करना पड़ा nitishkumar के साथ, और उसका फ़ायदा nitishkumar को हुआ लोकसभा में। विधानसभा में भी nitishkumar चाहते थे कि आधा आधा होने की बजाय पुराना फॉर्मूला लागू हो, जिसमें वो ज़्यादा सीटों पर लड़े, बीजेपी कम सीटों पर लड़े। तो जो, जो बंटवारा होता था पहले, अगर आप याद करें 2010 का, 2010 का, तो लगभग 140 प्लस जनता दल यूनाइटेड लड़ती थी और 100 सीटें करीब 100 101 सीटें बीजेपी लड़ती थी। तो 2010 में 91 बीजेपी जीती थी और 140 प्लस लड़कर जो है जनता दल यूनाइटेड 115 सीटें जीता था। उसके बाद क्या हुआ ये सब आपको पता है। तो बिहार में बीजेपी का रास्ता महाराष्ट्र जैसा नहीं हो सकता। 2019 अगर आप याद करें महाराष्ट्र में जो हुआ, जिस तरह से शिवसेना ने धोखा दिया, उस समय कहा जा रहा था कि बीजेपी को इतना बड़ा झटका लगा है, इससे उबर नहीं पाएगी बीजेपी। अब बीजेपी के लिए जो है सत्ता में लौटना बड़ा कठिन होगा। लेकिन 3 साल में परिस्थिति बदल गई। अब बहुत से लोग सवाल करते हैं कि क्या जो महाराष्ट्र में हुआ वो बिहार में भी हो सकता है? मेरा व्यक्तिगत रूप से मानना है कि नहीं। बिहार में जेडीयू को तोड़ने वाला कोई है नहीं। जेडीयू में बिहार में जेडीयू में nitishkumar नंबर एक है, नंबर दो है, नंबर तीन है, नंबर दस तक nitishkumar है, कोई है ही नहीं उसके बाद। तो लीडरशिप नहीं है तो उस तरह का प्रभाव नहीं है, प्रभाव नहीं है तो तोड़ने का सवाल ही नहीं है। जो लोग अगर, अगर कोई किसी के दिमाग में ये गलतफहमी थी कि आरसीपी ये रोल प्ले कर सकते हैं, तो मुझे लगता है कि उनको राजनीति की समझ नहीं है। आरसीपी सिंह कोई, कोई ज़मीनी नेता नहीं है। वो देखिए, ज़मीनी नेता होने ना होने का फ़र्क क्या है, बहुत सिंपल सी परिभाषा है। जो नेता वोट दिलाने की क्षमता रखता हो, अपना चुनाव जीतने के अलावा दूसरों को जिताने की क्षमता रखता हो, वो ज़मीनी नेता है चुनावी राजनीति में। और आरसीपी वो नहीं है, वो अपना चुनाव भी नहीं जीत सकते, भले ही वो nitishkumar के सजातीय हों। nitishkumar से नज़दीकी पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष हो जाने से उनकी ताकत नहीं, पद मिलने से कद नहीं बढ़ गया, कद उनका वही रहा जो nitishkumar के मातहत सरकार में थे वो। तो इसलिए आरसीपी सिंह से कुछ नहीं होने वाला जेडीयू में, और जेडीयू टूटने वाला नहीं। बीजेपी को दो, दो मोर्चों पर काम करना पड़ेगा। एक उसने शुरू कर दिया, इससे nitishkumar का डर और बढ़ गया था। ये जो जुलाई के आखिर में बीजेपी के राष्ट्रीय मोर्चों की नेशनल एग्जीक्यूटिव की मीटिंग हुई, सातों मोर्चों की, उसने भी ज़रूर उनको डराया होगा। जब बीजेपी ने तय किया कि 200 विधानसभा सीटों पे 43 छोड़ दी थी जिन पर जेडीयू के एमएलए हैं इस समय, उन सब पर बीजेपी अपनी पार्टी के संगठन का विस्तार करेगी। दो दिन के लिए, दो रात के लिए राष्ट्रीय नेता पदाधिकारी मोर्चों के ये अलग-अलग 200 चुनाव क्षेत्रों में जाकर रुके, लोगों से संपर्क किया और ये तय हुआ कि ये लोकसभा चुनाव तक निरंतर चलेगा। उसका डर था nitishkumar को कि बीजेपी मेरी पार्टी को ख़त्म करना चाहती है। अब जाहिर है कि बीजेपी ये, ये तो नहीं कह सकती कि हम जहां हैं वहीं रहेंगे, उससे पीछे हो जाएंगे, अपनी पार्टी को कमज़ोर कर देंगे, जिससे nitishkumar को ये न लगे कि हम वो अपनी पार्टी को बढ़ाना चाहते हैं। तो ये टकराव किसी न किसी दिन होना था। अगर 13 में छोड़कर नहीं गए होते nitishkumar तो ये टकराव पहले शुरू हो जाता। वो छोड़कर चले गए इसलिए टल गया, 17 में लौट आए इसलिए फिर बीजेपी का विस्तार रुक गया। अगर 2015 में हार के बाद 17 में nitishkumar ना आए होते तो बीजेपी आज बिहार में शायद बेहतर स्थिति में होती। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बीजेपी जो है अपने दम पर सरकार बनाने की स्थिति में आ जाती, लेकिन निश्चित रूप से बेहतर स्थिति में होती। और 2020 के चुनाव में अगर nitishkumar से अलायंस ना होता तो बीजेपी की जो सीटें आई 74 उससे ज़्यादा आती, सरकार नहीं बनती, ये अलग बात। बिल्कुल ठीक उसी तरह से 2019 में अगर शिवसेना से महाराष्ट्र में अलायंस ना होता तो बीजेपी की स्थिति बेहतर होती, उसकी जो 105 सीटें आई उससे ज़्यादा आती, हो सकता है बहुमत के करीब पहुंच जाती।
तो बीजेपी को अब, अभी आपको याद होगा कि पटना में एक कार्यक्रम में पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने कहा कि आने वाले समय में क्षेत्रीय दल खत्म हो जाएंगे, राष्ट्रीय दल के रूप में बीजेपी ही रहेगी। तो उनकी बात जो वो कह रहे हैं उसको इस अर्थ में मत लीजिए कि बीजेपी सारे क्षेत्रीय दलों को ख़त्म करने जा रही है। क्षेत्रीय दल अपने आप सिकुड़ते जा रहे हैं और उसकी बड़ी वजह है, पहले कई बार कह चुका हूँ, वीडियो भी बना चुका हूँ इस पर, कि वो है परिवारवाद और भ्रष्टाचार। ये दो ऐसे मुद्दे हैं जो क्षेत्रीय दलों के, रीजनल पार्टीज़ के गले का फंदा बने हुए हैं और ये फंदा आने वाले समय में कसता ही जाएगा। nitishkumar इसलिए बचे हुए हैं कि nitishkumar पर व्यक्तिगत भ्रष्टाचार का कोई आरोप नहीं है, इसीलिए आप देखिए चार बार वो पलट चुके हैं, लेकिन जनता में उनकी छवि का उतना नुकसान नुकसान नहीं हुआ, ये नहीं कह रहा हूँ, उतना नहीं नुकसान नहीं हुआ जो किसी और नेता के साथ ऐसा करने पर हो सकता था। जॉर्ज फर्नांडिस को एक तरह से कहें कि परमानेंट नुकसान हो गया था जब 79 में पहले वो जनता पार्टी मोरारजी के पक्ष की ओर से, सरकार की पक्ष से बोले संसद में, और उसके बाद एक दिन बाद जो है वो जो डिसिडेंट फैक्शन था चरण सिंह का, चौधरी चरण सिंह का, उसकी तरफ से बोले। वो जो क्रेडिबिलिटी उनकी गिरी, उसके बाद उस लेवल को वो हासिल नहीं कर पाए। nitishkumar के साथ ऐसा नहीं हुआ। nitishkumar बिहार की राजनीति में एक बफर है, जिनके बिना न आरजेडी की सरकार बन सकती है, न बीजेपी की सरकार बन सकती है। इसलिए बिहार में सबसे मुश्किल रास्ता है बीजेपी का। अब बात करते हैं पंजाब की। पंजाब में अकाली दल एक तरह से बीजेपी के पैर और हाथ में बेड़ी हथकड़ी की तरह था। पहले ए, ए, एक समय था बीजेपी ज़्यादा सीटें लड़ती थी, 36 सीटें लड़ती थी 117 में से, फिर उसको घटा के मदन लाल खुराना के साथ एक समझौता हुआ अकाली दल का और उसमें घटा के 23 कर दिया। 23 सीटों पर लड़कर कितनी सीटें जीत सकती है? मैक्सिमम एक बार जीती तो 19 सीटें जीती। तो 23 के अलावा बाकी 117 सीटें, सीटों में से बचती हैं सीटें, वहाँ तो आपका संगठन ही नहीं है, आपका कोई कार्यकर्ता नहीं, जनाधार नहीं, तो इसलिए पार्टी के विस्तार की कोई संभावना ही नहीं थी। तो अकाली दल के अलग होने से बीजेपी को ये मौका मिला। पंजाब की राजनीति में एक तरह से कहिए आप बिल्कुल आमूल चूल परिवर्तन हो गया है। जो सबसे प्रभावी दल थे, जिनकी जकड़न थी, पकड़ थी पंजाब की राजनीति पर, कांग्रेस और अकाली दल दोनों हाशिए पर चले गए।
कांग्रेस पार्टी की दुर्दशा अभी आपको लोकसभा चुनाव आते आते और दिखाई देगी। वहाँ से लोग भागकर आएंगे बीजेपी की ओर। वहाँ से उसके अलावा अकाली दल, अकाली दल जब तक सुखबीर बादल या बादल परिवार उसका सर्वे सर्वा है तब तक अकाली दल का कुछ नहीं होना है। लेकिन बीजेपी के लिए रास्ता बड़ा लंबा और बड़ा मुश्किल है। मुझे लगता है कि चुनाव, लोकसभा चुनाव के पहले पहले कैप्टन अमरिंदर सिंह की पार्टी का बीजेपी में विलय हो जाएगा। बीजेपी के लिए अगला लोकसभा चुनाव एक लॉन्चिंग पैड होगा, वहाँ से बीजेपी की पंजाब में शुरुआत होगी। लेकिन अगर अकाली दल के साथ अलायंस बना रहता तो ये भी ना होती, अभी और बहुत साल तक ना हो पाता। तो तीन जो एलाई हैं, जो, जो गठबंधन के सहयोगी थे बीजेपी की, आप इस बात पर ध्यान दीजिए, बीजेपी ने इनमें से किसी को निकाला नहीं, बीजेपी ने इनमें से किसी को बाहर नहीं किया, बीजेपी ने इनमें से किसी से अपनी ओर से नाता नहीं तोड़ा। महाराष्ट्र में शिवसेना ने नाता तोड़ा, बहुमत आने के बाद नाता तोड़ा, मुख्यमंत्री के पद को लेकर नाता तोड़ा और बाहर चली गई, महाराष्ट्र विकास आघाड़ी बना लिया। बिहार में nitishkumar अलग हुए, पहली बार भी हुए थे, दूसरी बार भी अलग हुए। उनके कारण कुछ भी हों, कारण कुछ भी बताएं, लेकिन छोड़कर वही गए। बीजेपी ने उनको अलग नहीं किया, बीजेपी ने गठबंधन तोड़ने का काम नहीं किया। इसी तरह से अकाली दल, पंजाब में अकाली दल से इतनी मुश्किलों के बावजूद पार्टी को एक तरह से कहिए कि आप बोनसाई बनाकर जो है उसके बावजूद उनके साथ अलायंस में बीजेपी बनी हुई थी। क्यों? प्रकाश सिंह बादल से जो रिश्ते हैं पार्टी के बड़े नेताओं के, उसकी वजह से, एक इमोशनल रिलेशनशिप की वजह से बीजेपी जो है अकाली दल से जुड़ी हुई थी। वो बंधन अकाली दल ने तोड़ दिया, वो तथाकथित किसान आंदोलन के मुद्दे पर। तो बीजेपी को एक तरह से मुक्त कर दिया, बीजेपी की मुक्ति हो गई। अब बीजेपी के लिए आगे का रास्ता है। तो ये कोई आरोप उसका सहयोगी पुराना हो नया हो, ये आरोप नहीं लगा सकता कि उसने, बीजेपी ने उसको निकाल दिया, अपनी पार्टी को बढ़ाने के लिए उनकी पार्टी को बाहर कर दिया। तो और अपनी पार्टी को बढ़ाने की इच्छा रखना तो कोई अपराध है नहीं। तो मुझे लगता है इसलिए कि इन तीनों दलों के जाने के बाद बीजेपी अब एक राष्ट्रीय पार्टी के रूप में स्थापित होने के लिए तैयार है। उसमें समय कितना लगेगा मुझे मालूम नहीं। महाराष्ट्र में ये काम सबसे पहले होगा, बिहार में उसके बाद होगा और पंजाब में सबसे आखिर में होगा। तो बिहार एक ऐसा राज्य है, उड़ीसा एक ऐसा राज्य है पूरब का, और बंगाल, तीन ऐसे राज्य हैं जहां बीजेपी का कभी मुख्यमंत्री नहीं रहा। तो अगला लक्ष्य बीजेपी का वो होगा। उड़ीसा में चुनाव लोकसभा के चुनाव के साथ होंगे, उसके अलावा बिहार में 2025 में है और पंजाब में 2027 में।
तो इसलिए बीजेपी के पास समय है और लोकसभा चुनाव उसके लिए लॉन्चिंग पैड का काम कर सकता है। क्यों? क्योंकि लोकसभा चुनाव ऐसा है जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अतिरिक्त वोट मिलते हैं, उनके नाम पर वोट मिलते हैं। इसलिए आप देखिएगा कि बिहार में nitishkumar की पार्टी के जो विधायक हैं या जो विधानसभा चुनाव के टिकट के इच्छुक हैं, उनमें खुशी होगी कि आरजेडी के साथ आ गए, जीतने की संभावना ज़्यादा हो गई। लेकिन जो सांसद हैं उनमें चिंता होगी, क्योंकि उन, उनको उनको पता है कि लोकसभा चुनाव में मोदी का जादू चलता है, मोदी के नाम पर वोट पड़ता है, वहाँ की राज्य की राजनीति के इक्वेशन कुछ भी हों। पहली बात तो यही होगी कि nitishkumar की पार्टी के जो अभी सत्रह लोकसभा सांसद हैं, तो सत्रह तो सीटें भी नहीं मिलने वाली हैं अलायंस में, क्योंकि उसमें आरजेडी के अलावा, आरजेडी बड़ी पार्टी है, आरजेडी है, उसके अलावा कांग्रेस है, फिर लेफ्ट पार्टीज़ हैं, उसके अलावा जीतन राम मांझी की पार्टी है। तो ये सब मिलाकर उस जो सिटिंग एमपीज़ हैं उनमें से भी कई लोगों का टिकट कट जाएगा, तो बेचैनी वहाँ सांसदों में होगी। इस इसलिए जो, और इसी तरह से महाराष्ट्र में अभी जो सांसद बच गए हैं uddhavthackeray के साथ, उनके मन में बेचैनी अभी से होगी कि उनके लिए चुनाव जीतना बड़ा मुश्किल होगा। लेकिन बीजेपी की महाराष्ट्र में एक बात बता दें, नज़र अब शिवसेना जो बची हुई है uddhavthackeray के साथ उस पर नहीं है। बीजेपी की नज़र एनसीपी और कांग्रेस के जनाधार वाले नेताओं पर है और उनमें पहले नंबर पर अशोक चव्हाण का नाम है, जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं, कांग्रेस के नेता हैं, मराठा नेता है। तो इसलिए बीजेपी की जो नज़र है वो अशोक चव्हाण पर है और अशोक चव्हाण आने वाले दिनों में बहुत जल्दी अगर बीजेपी में शामिल हो जाएं तो कोई आश्चर्य नहीं है। तो ये तीन राज्य, तीन पुराने एलाई और इनके, इनका जाना एनडीए का समापन है। एनडीए जो है वो हमेशा के लिए ख़त्म हो गया है और मुझे नहीं लगता कि बीजेपी अब कोई एनडीए बनाना चाहेगी, कोई इस तरह का अलायंस बनाना चाहेगी, क्योंकि वो उसी स्थिति में पहुंचना चाहती है जिसमें फिफ्टीज़ और सिक्सटीज़ में कांग्रेस पार्टी थी, जब पूरे देश में उसकी राज्यों में सरकारें थी, केंद्र में सरकार थी। उस तरह की स्थिति बीजेपी हासिल करना चाहती है, लक्ष्य वो है। तो इसलिए एलाइज अब सहयोगी नहीं, अब अब मददगार नहीं, रास्ते की बाधा है। इसलिए एलाइज से मुक्ति तो पाना था। अच्छा बीजेपी के लिए ये हुआ कि ये आरोप उस पर नहीं लगा कि उसने अपने साथियों को बीच रास्ते में छोड़ दिया, साथी खुद छोड़कर चले गए। तो बीजेपी के लिए एक तरह से ब्लेसिंग इन डिस्गाइज है। रास्ता आगे का खुला हुआ है। अब ये भारतीय जनता पार्टी पर है कि वो इसका कितना फ़ायदा उठा पाती है। इसी से आगे की देश की राजनीति भी तय होगी। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।